जय हिंद दोस्तों, आपके बीच मैं Algebra का दसवां क्लास लेकर आ गया हूँ। इसके पहले आपके बीच ये सूचना है बैच टाइम क्लास का, जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ का बैच 30 फरवरी 2023 से टाइम सात ए एम सुबह में, और टेंथ का 20 फरवरी 2023 से जो टाइम सिक्स सुबह में, और नाइन्थ का बैच 10 मार्च से 2023 यानी टाइम बोले तो शाम तीन बजे, और एट्थ सिक्स सेवन्थ का वो आप क्लास में मिलकर बात कीजिएगा। तो दोस्तों, मैं आप लोग के बीच ये दसवां क्लास लेकर आ गया हूँ। देखिएगा ये प्रश्न, इस क्लास में जो प्रश्न होगा वो हमें लगता है प्रश्न जो है आपको सोचने से ज़्यादा बाहर है। यानी कहा जाए तो आप जब इस प्रश्न को आप एग्जाम हॉल में बैठे रहिएगा तो इस प्रश्न को आप दिमाग से नहीं बशर्ते ऑप्शन से बनाइएगा। यानी जो भी प्रश्न क्लास टेंथ के अंतर्गत मैं बताऊंगा वो सारा प्रश्न ऑप्शन के बिना अधूरा है। यानी जब तक आप ऑप्शन से नहीं चलिएगा तब तक आपका राइट जवाब नहीं मिलेगा। तो दोस्तों बढ़ते हैं आपके बीच क्लास टेंथ में। बढ़ने से पहले एक मोटिवेशनल शायरी जो सुनिएगा आपके बीच मैं बोलने जा रहा हूं। यानी कि कह दूं, ये दुख और ये दर्द और ये मुसीबत ये तुझ में है, तू बाहर तो एक बार झांक के देख, तो खुद में एक बड़ा सिकंदर है। तुम खुद में एक बड़ा क्या है, सिकंदर है। चलिए दोस्तों, बिना समय बर्बादी किए हुए आपको क्वेश्चन की ओर ले चलता हूं। यानी क्लास टेंथ के, यानी बोले तो क्लास आज का पार्ट कहवा हो जाएगा ये टेंथ, यानी बोले तो टेंथ में मजा आने वाला है। यानी मजा कहा जाए टेंथ नहीं, हम इसे सुपर टेंथ बोलते हैं। कौन सा क्लास ये है? सुपर टेंथ। तो देखिए प्रश्न जो आज का रहेगा, चलिए प्रश्न की ओर चलता हूं। आपको प्रश्न है, कहा जा रहा है यदि root three plus x plus root three minus x वटा रूट थ्री प्लस सॉरी यानी root three plus x minus root three minus x बराबर टू हो तो आपसे कह रहा है कि x बराबर क्या होगा। आपको यही जवाब बताना है कि x बराबर क्या होगा। देखिए बिल्कुल प्रश्न आसान है दोस्तों, बस आपको एक बार ध्यान से समझना है। यानी इसमें ऑप्शन रहेगा, क्या रहेगा ऑप्शन, जो कि मैं पहले बता दिया हूं। तो चलिए इसका ऑप्शन लिख देता हूं। यानी a बराबर ऑप्शन में मिलेगा आपको पाँच बटे बारह, b बराबर मिलेगा बारह बटे पाँच, c बराबर आपको मिलेगा पाँच बटे सात और d बराबर आपको मिलेगा सात बटा पाँच। देखिए आपको जब इसको आप रेशनलाइज करके बनाइएगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लग सकता है। तो आप एग्जाम हॉल में इस ढंग के प्रश्न को बनाने के लिए सिर्फ आप ऑप्शन को पुट कीजिएगा कि कौन सा ऑप्शन सटीक होता है। तो चलिए बिना आपको समय बर्बादी किए हुए हम जो आंसर इसका सटीक आंसर उठाकर आपको पुट करके दिखाते हैं। तो चलिए इसका आंसर आपका हो गया ऑप्शन नंबर बी, यानी हम इसमें सिर्फ क्या करेंगे, इसको पुट करेंगे। तो पुट करेंगे तो थ्री प्लस ऑप्शन यानी बारह बटे पाँच प्लस रूट थ्री यानी थ्री माइनस एक्स के वैल्यू कितना रख रहे हैं, बारह बटे पाँच बटा ये आपका हो गया रूट थ्री प्लस बारह बटे पाँच माइनस रूट थ्री माइनस बारह बटे पाँच बराबर दो। क्या दो आता है? दो आएगा तभी आपका ये ऑप्शन सही होगा, अन्यथा गलत हो जाएगा। तो आप कहिएगा एलसीएम पाँच यानी बारह पाँच अठारह यानी कितना हो जाएगा ये पंत या पंद्रह, एलसीएम लीजिएगा तो पंत या पंद्रह, पंद्रह बारह कितना हो गया ये सत्ताईस, सत्ताईस बटा आप कहिएगा ये कितना हो गया पाँच, यानी बोला जाए तो सत्ताईस बटे रूट कितना हो गया, सॉरी सत्ताईस बटे कितना हो गया पाँच प्लस आप यहाँ एलसीएम ले लीजिएगा तो पंत या पंद्रह में से बारह गया, ये हो गया आपका कितना थ्री बटा पाँच बटे नीचे आप देखिएगा तो ये हो जाएगा पंत या पंद्रह बारह कितना हो गया रूट सत्ताईस बटे पाँच और ये माइनस हो जाएगा रूट तीन बटे पाँच। तो यानी आपको यहाँ समझ में आ गया है कि जब मैं ऑप्शन को पुट किया हूं तो आपको कुछ ऐसा देखने को मिला। तो आप बस इसको सोल्व कीजिएगा तो इसका आंसर आपको पता चलेगा कि एक होगा। अब देखिएगा कैसे इसको सोल्व कीजिएगा। जब आप इसको रेशनलाइज कीजिएगा, रेशनलाइज बोला जाए तो प्लस से, यानी माइनस है तो ऊपर नीचे किससे गुना करना है, प्लस से। तो जब आप प्लस से कीजिएगा तो यानी एक प्लस एक होगा, आप कर लीजिएगा तो आपको जवाब इतना हो जाएगा। यानी आपको बोला जाए तो आप किस पर पुट किए, यानी बारह बटा पांच पर आप पुट कर दिए तो इसका आंसर आपको कितना देखने को मिल गया, यानी बोला जाए तो एक्स का वैल्यू बारह बटा पांच। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। आपको नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है, जितना भी आज प्रश्न होगा सारा प्रश्न सब क्या रहेगा ऑप्शन पर, विदाउट ऑप्शन एक भी नहीं, विथ ऑप्शन रहेगा, यानी ऑप्शन के साथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है four x minus nine plus root over four x plus nine बराबर पाँच प्लस रूट कितना सेवन। तो आपसे पूछ रहा है एक्स बराबर क्या होगा, यानी बोला जाए ए का वैल्यू आपसे तो थ्री बटा रूट सेवन, बी का वैल्यू आपसे फोर और सी का वैल्यू रूट फाइव और डी का वैल्यू कितना हो गया ये दो रूट थ्री। चलिए आपको यहाँ सोचना है और मान बता देना है।
इधर दो पक्ष है उधर एक पक्ष में, यानी कहा जाए तो आप x का मान क्या करना है, पुट करना और डायरेक्ट बता बताना। तो आपको लग रहा होगा कि पांच रूट के बाहर है, कैसे होगा, यानी 25 के वर्गमूल क्या होता है, पांच। तो यानी आप कहिएगा या तो इससे पांच आ जाए या तो इससे पांच आ जाए, तो आप कहिएगा एक ऑप्शन कोई उठा लेते हैं, चलिए हम ऑप्शन बी उठा लेते हैं, यानी चार रखेंगे, चार चौक सोलह नौ पच्चीस, यानी पच्चीस के वर्गमूल पाँच। चलिए यानी आपका ऑप्शन बी सेटिंग खा रहा है, यानी यहाँ चार चौक एक्स के जगह कितना रखेंगे, चार, तो चार चौक सोलह माइनस नौ प्लस इसमें रखेंगे चार चौक सोलह और प्लस नौ, तो यानी आपको पता चला ये हो गया रूट सेवन और ये हो गया सोलह नौ पच्चीस के वर्गमूल पाँच, यही तो आपको दिया हुआ है आर एच एस में। तो यानी किस ऑप्शन पर सेटिंग खाया, चार, इसलिए एक्स का वैल्यू कितना हो गया दोस्तों, चार। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। जितना भी आज प्रश्न आएगा सब ऑप्शन के साथ आएगा। चलिए देखिए आगे प्रश्न आपको कह रहा है कि बताइए हमें रूट ओवर सात माइनस फोर रूट थ्री बराबर आपको दे दिया root three A minus B, तो आपको बताना है ए माइनस बी बराबर क्या होगा। आप कहिएगा कि इसका ऑप्शन भी दीजिए, तो हम कहेंगे आप इसका बिना ऑप्शन के ही बनाना पड़ेगा। कहिएगा क्यों? आप जितना देख रहे थे सब में सिर्फ एक अचर पद था जो एक से सिर्फ था, और इसमें ए बी दो दो गो है, तो आपको ये बिना ऑप्शन से बनाना पड़ेगा। यानी बोला जाए तो ए और बी का मान पता करना होगा। तो आप कहिएगा कि हम इसको ऐसे लिख देते हैं, सात माइनस सात माइनस चार को लिख सकते हैं दो रूट दो इस तरह से, बोलिएगा जी, बराबर में आपका root three A minus B, A A बाहर में जरा ध्यान रहे। तो आपको पता चला कि ये हो गया रूट सात माइनस, अब बताइए जरा दो बाहर कब होता है, चार को हम क्या लिखे, दो गुने दो, आप बताइए दो बाहर कब होता है, यानी बाहर इसी केस में होता है चार के वर्गमूल दो, एन हो जाता है। जब आप इसको अंदर भेजिएगा एक दो को तो ये लिख सकते हैं दो रूट बारह बराबर root three A minus B, कहिएगा जी बिल्कुल। आप यहाँ सात और बारह देख रहे हैं, सात और बारह, तो सात आप किस परिस्थिति में ला सकते हैं, चार तीन से सात बना सकते हैं, बिल्कुल, तो बनाइए आप। क्या हम इसको लिख सकते हैं root four minus root three बराबर root three A minus B, तो आप कहिएगा चार के वर्गमूल दो और ये हो गया रूट थ्री बराबर root three A minus B. आपको इधर मैचिंग करना है, क्या हो रहा है, नहीं, पहले रूट थ्री है तो हम इसको लिख देते हैं रूट थ्री, यहाँ प्लस तो यहाँ प्लस कितना दो बराबर root three A minus B. तो आपको यहाँ पता चला कि ए का वैल्यू, अच्छा ये इधर है, क्या हम इसको आगे लिख सकते हैं? कहिएगा जी। तो आप तुलना कीजिएगा तो ए बराबर आपको क्या मिलेगा, माइनस वन, और बी बराबर क्या मिलेगा बताइए जरा, तुलना कीजिएगा तो माइनस टू, सिर्फ वहां मान धर देना है। ए का वैल्यू आपका हो गया माइनस वन और बी का वैल्यू हो गया कितना, माइनस टू। जब आप इसको सोल्व कीजिएगा माइनस माइनस प्लस, यानी आपका जवाब हो गया राइट आंसर कितना, एक। बिल्कुल आसान से बन रहा है दोस्तों। तो Algebra का अब कुछ ही प्रश्न बचा है जो आपको शायद खत्म की कगार पर आया है। तो यानी कहा जाए तो अभी से महज Algebra का मैक्सिमम मैक्सिमम हम अगर अंदाजा रूप से बोले तो मैक्सिमम चार क्लास या पांच क्लास और आने वाला। तो दोस्तों आपको इस मेहनत से डरना नहीं है, बल्कि करना पड़ेगा। आपको कोई पाँव में छाला देखने नहीं आएगा, आपको ऊंचाई देखेगा कि आप किस ऊंचाई पर है। इसलिए कहता हूं दोस्तों, इसके बीच में आपके बीच में एक मोटिवेशनल शायरी रखने जा रहा हूं जो सुनिएगा। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। थक कर मत बैठे मंजिल के मुसाफिर, थक कर मत बैठे मंजिल के मुसाफिर, तुझे मंजिल भी मिलेगी और जीने का मजा भी आएगा, मजा भी आएगा। चलिए दोस्तों देखते हैं आज का नेक्स्ट प्रश्न आपको क्या कह रहा है। प्रश्न आपको स्क्रीन पे नजर आएगा, अभी क्षण नजर आएगा, बस देखिएगा। आपका अगला प्रश्न है, कह रहा है रूट एक्स प्लस चार प्लस रूट एक्स माइनस चार और रूट एक्स प्लस चार minus root x minus four बराबर टू। तो आपसे कह रहा है कि बताइए एक्स बराबर क्या होगा। अभी बार बार कह रहा था दोस्तों कि जब एक्स या ए या बी कोई एक रहेगा तब उसका ऑप्शन से देखना, यानी आपका ऑप्शन दे रहेगा क्वेश्चन में 2.4, बी में दिया रहेगा 3.2, सी में दिया रहेगा 4 और डी में दिया रहेगा 5। आपको यहाँ चेक करना किस पर संतुष्ट होता है। तो आप कहिएगा चलिए हम ऑप्शन नंबर डी रख के देखते हैं 5। तो पांच चार नौ, नौ के वर्गमूल तीन, पांच में एक घटेगा, पांच में चार घटेगा, कितना बचेगा एक, एक का वर्गमूल एक। तो आप यहां कह सकते हैं कि एक्स जब रखेंगे तो ये हो जाएगा रूट नाइन, यहां रखेंगे तो हो जाएगा रूट वन, और ये हो जाएगा रूट नाइन, और ये क्या हो जाएगा रूट वन। यानी बोला जाए तो इसका वर्गमूल तीन और इसका वर्गमूल एक, इसका वर्गमूल तीन और इसका वर्गमूल एक, ऊपर चार नीचे दो, कट के कितना आ गया दो, पता चला दो बराबर दो। तो किस मान पर संतुष्ट किया, तो आप कहिएगा ऑप्शन नंबर डी पर संतुष्ट किया, तो जो कि आपका right answer option number D, तो बोले तो ऑप्शन पांच आंसर। चलिए आपको हम इसी तरह से इसी तरह से आपके लिए मैं एक प्रश्न होमवर्क के रूप में डाल देता हूं, जो आप इसका आंसर बताइएगा और कमेंट सेक्शन में मैसेज कीजिएगा क्या आप इसका राइट आंसर दे पाते हैं या नहीं। जो प्रश्न आपको इसी ढंग से है ऑप्शन पुट करके बनाना है। चलिए ये ये प्रश्न जो लिखने जा रहे हैं आप लोग के लिए, यानी बोला जाए x plus x square plus one, x minus root over x square minus one plus x minus root over x square minus one बटा x plus root over x square minus one बराबर चौंतीस है। क्या है? चौंतीस है। तो यहाँ आपको x का मान बताना है, किसका वैल्यू बताना है? X का, यानी x बराबर क्या होगा जो आपको जवाब देना है। तो इसी तरह से चलिए ऑप्शन तो आपको दिया हुआ रहेगा, बार बार कर रहे हैं सी और डी, ऑप्शन आपको लिख देते हैं। हाँ, प्लस हाफ यानी one plus minus one plus minus two plus minus three plus minus four, यानी आप x का कौन सा मान इसमें रखिएगा जो कि आपको ये संतुष्ट करेगा इस इक्वेशन को, वो x का वैल्यू हो जाएगा। दोस्तों आपको बता दिया जाए एक सूचना कि अभी कुछ काम की वजह से अगला क्लास आने में थोड़ा टाइम लगेगा, इसलिए आप लोग मेरे चैनल से भागिएगा नहीं, बस कुछ ही दिन लेट रहेगा और नेक्स्ट क्लास जो होगा कुछ दिन लेट होगा और class just regular to regular रहते रहेगा जिस तरह से अभी चल रहा था। तो हमें हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये सारा प्रश्न समझ में आया होगा। दोस्तों आप लोग को जिस तरह से पहले बता दिया गया है कि आपको कोई पांव में छाला देखने नहीं आएगा, आपका ऊंचाई देखेगा, तो इसी तरह से आपको मेहनत करना पड़ेगा। तो मेहनत के साथ आप लगे रहिए। अभी चल रहा है अलजेब्रा क्लास। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।